भाई कब तक खाओगे तुम लोग फ्रोज़न किए हुए फ्रेंच फ्राइज़ क्योंकि घर पे तो देखो तुम आलसियों से बनाने से रहे। तो मैंने सोचा क्यों ना एक ऐसी सी रेसिपी बता दूँ कि जिसमें आलस वाला लोग जो है ना, वो तो खास करके सबसे पहले ये बनाने भगेंगे। और बनाने में बहुत ईजी है, खाने में फ्रेश है सो स्टार्ट करते हैं। हेलो मेरे बावर्चियों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? तो सबसे पहले एक कटोरी दही ले लेंगे, उसके अंदर आधा कप मैंने यहाँ पे डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर और साथ ही साथ आधे कप के करीब इसके अंदर जाएगा बेसन। अब अच्छे तरीके से ना इसमें मसाले जाएँगे, आप बीटरूट का जूस भी यूज़ कर सकते हो, मैंने रेड फ़ूड कलर यूज़ किया है। अब यहाँ पर जाएगा थोड़ा सा, यहाँ पे एक चम्मच नमक, एक चम्मच के करीब इसमें जाएगा लाल मिर्ची का पाउडर और आधा चम्मच के करीब जाएगा हल्दी। थोड़ी सी जाएगी कस्तूरी मेथी फ्लेवर के लिए और साथ साथ में ना इसमें चला जाएगा थोड़ा सा सूखे धनिए का पाउडर, यानी आधा चम्मच के करीब। अब आपको थोड़ा सा पानी डाल के ना इसका एक अच्छा सा बैटर बना लेना है। बैटर की कंसिस्टेंसी आपने थोड़ी सी थिक रखनी है। अब देखो जो वेजिटेरियंस होते हैं ना, उनका फेवरेट एक ही चीज़ है कि मतलब पनीर कोई खाए ना खाए, लेकिन ये चीज़ डेफिनेटली सब खा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू लंबे काट लिए हैं और थोड़े से प्याज लिए हैं, वो भी काट लिए हैं। अच्छे से ना आलू और प्याज को लपेट लेना है, कोट कर लेना है इसके साथ। अब एक एक करके इसको डीप फ्राई कर लीजिए, आप एयर फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डीप फ्राई करने के लिए रख दिया। आप अवन में भी 180 डिग्री पे 15 मिनट्स के लिए इसे पका सकते हैं। तब तक पकाइए जब तक कि आलू क्रिस्पी ना हो जाए और घर पे ही बन के तैयार हो जाएँगे एकदम इंस्टेंट वाले टेस्टी यम्मी से ना फ्राइज़। तो ये मसाला फ्राइज़ घर पे ज़रूर ट्राई करें और फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें और शाम की छोटी मोटी भूख के लिए मेरे चैनल पे वीडियोस देखें।